हेलो एवरीवन, सबसे पहले आप सभी को राधे राधे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो पौष्टिकता से भरपूर है। इसे बच्चे, बड़े, बूढ़े सब मांग मांग कर खाएँ। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल आटा लिया है, एक चम्मच नमक ऐड किया है, थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके लिए और एक चम्मच तेल लेकर आटे को अच्छे से गूँथना शुरू कर दिया है। फ्रेंड, आज की हमारी रेसिपी है मूली का पराठा परफेक्ट वे में कैसे बनाएँ। अब आटे को पाँच से दस मिनट तक नरम आटा हमें लगाकर तैयार करना है, अच्छे से गूँथ कर तैयार कर देंगे और रेस्ट करने के लिए पंद्रह मिनट तक आटे को छोड़ देंगे। अब यहाँ पर मैंने दो फ्रेश मूली लिए हैं जिनको छील लिया था और अच्छे से साफ़ कर लिया था। अब हम इसको मीडियम साइज़ में कद्दूकस करेंगे। मूली हमारी कद्दूकस हो चुकी है, अब हम इसको निचोड़ लेंगे। देखिए अच्छे से निचोड़ेंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं रहने देंगे। भाई बचा हुआ जो मूली का पानी था, आप इसमें आटा भी गूंद सकते हैं अगर आपने आटा नहीं गूंधा। अब यहाँ पर हम एक पैन लेंगे और उसमें दो चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप चाहें तो कोई और तेल भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच जीरा लेंगे और आधी चम्मच राई लेंगे। साथ ही हम यहाँ पर एक कटा हुआ मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने तीन से चार हरी मिर्च काट कर लिए हैं, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हम अपनी ग्रेट की हुई मूली ऐड करेंगे। एक मिनट तक इसको ऐसे ही चलाएँगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे ताकि जो हमारी पानी, मूली में पानी है वो सारा ख़त्म हो जाए। इसको एक मिनट तक रेगुलर चलाते रहना है बिना रुके। फ्रेंड्स, आपको मूली के पराठे कैसे लगते हैं ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएँ। ये बनाना बहुत ही आसान है और सर्दियों में इसे अक्सर बनाया जाता है क्योंकि इस टाइम फ्रेश मूली आती हैं जो कि हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। एक मिनट हो जाने के बाद यहाँ पर हम अपने बेसिक मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने one by fourth table spoon लाल मिर्च ली है, एक चम्मच कुटा धनिया लिया है, आधी चम्मच हल्दी ली है और साथ ही यहाँ पर मैंने लिया है चाट मसाला।
आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। दो मिनट पकाने के बाद यहाँ पर हम धनिया से गार्निश कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए रेगुलर चलाएँगे। अब हम लास्ट में इसमें ऐड कर रहे हैं नमक। मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर काला नमक ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें सफ़ेद नमक भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। यह हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। आइए हम देखते हैं हमारा आटा कैसा हो चुका है। पंद्रह मिनट हो जाने के बाद हमारा जो आटा है अच्छे से नरम हो चुका है और बेलने के लिए एकदम परफेक्ट हो चुका है। तो हम अब इसके पेड़े, नींबू के साइज़ के पेड़े बना लेंगे या उससे थोड़ा बड़ा। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का पेड़ा बनाकर रेडी किया है। और छोटी रोटी या माने कि पूड़ी जितनी आकार की रोटी बेल ली है। अब हम इसमें अपनी स्टफिंग फिल करेंगे। मैं यहाँ पर ज़्यादा स्टफिंग फिल कर रही हूँ, आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं। अब इसको ज्वाइन करेंगे धीरे धीरे हाथ से घुमा के, जो ऊपर वाला पार्ट है वो धीरे धीरे ऊपर आने लगेगा। जैसे हम मोमोज़ की शेप होती है उस उस शेप में पराठे को स्टफिंग करके बंद करेंगे। आप चाहें तो एक्स्ट्रा पार्ट को दबा भी सकते हैं, मैं यहाँ पर निकाल कर रख रही हूँ। और उंगलियों की मदद से थोड़ा थोड़ा इसको आकार दिया है। अब हम इसको बेलने की तैयारी में जाएँगे तो एक चकला लेंगे और उस पर हल्का हल्का प्रेस करेंगे अपनी उंगलियों से, थोड़ा बड़ा आकार हो जाएगा। पूड़ी का आकार हो जाने के बाद हम इसको हल्के हाथ से बेलना शुरू करेंगे। ध्यान रहे जहाँ पे हमारी स्टफिंग ज़्यादा हो रही है वहाँ पे हमको कम बेलना है और हल्के हाथ से ही हमें इसको बेलना है, नहीं तो हमारा पराठा जो है वो फट जाएगा। अब एक तवा लेंगे और उसको हाई फ्लेम पे गरम करेंगे। यहाँ पर हमारा तवा जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अपना पराठा मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब आप इसमें घी या तेल लगाकर इसको सेक सकते हैं। पराठे को एक मिनट के बाद पलट दें। हाई फ्लेम पर पराठा बहुत जल्दी बनना शुरू हो जाता है। दूसरी तरफ से साइड चेंज करने के बाद हमारा पराठा बन चुका है। इसमें दूसरी साइड से भी घी लगा देंगे। आइए हम चलते हैं दूसरे तरीके की स्टफिंग करने। इसके लिए मैंने छोटी छोटी दो लोई को पूड़ी के आकार में बेला है। पहली लोई को हटाकर अलग रख देंगे और दूसरी वाली पूड़ी पे हम अपनी स्टफिंग भरेंगे। ऊपर से हम इसमें लगा देंगे अपनी पहली वाली बिली हुई पूड़ी। अब इसको अच्छे से हाथ से दबाएंगे और फिर बेलन की मदद से इसको बड़ा आकार दे देंगे। सभी पराठों की तरह इसको भी हम सेक लेंगे। ये हमारा फूला फूला मूली का पराठा बनकर रेडी हो चुका है। तो आइए इसको हम सर्व कर लेते हैं। मैं यहाँ पर चाय के साथ सर्व कर रही हूँ।
बाकी सारे पराठे भी बनाकर आप रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारा जो बाकी के पराठे हैं, ये भी अच्छे से सारे पराठे फूलना शुरू हो चुके हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पर भरोसा है और मेरी रेसिपी पर भरोसा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की मूली पराठे की रेसिपी और सुबह का नाश्ता। अगर आपको मेरा नाश्ता पसंद आया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें।